Suppose you have Jupiter in 10th house and चलो इससे पहले हमने आ, राहु इन टेंथ देखा था तो जुपिटर को रख देते हैं, चलो 5th house मान लेते हैं। If your Jupiter is in 5th house और धन्या योगिनी चल गई तो उसके रिजल्ट्स क्या होंगे, इसको जानने के लिए आपको 5th house को समझना पड़ेगा। तो 5th house is whatever you love, तो your love will be provided to you through Jupiter. <clears throat> Fifth house is commitments, whatever you commit yourself to. For example, taking admission in a college, in a school, taking admission in an in a coaching institution, taking admission in any kind of course is seen from fifth house. तो किस जब आपकी 5th house में अगर आपकी जुपिटर है और उसकी धन्या योगिनी चल गई तो आपको ये कोर्सेज प्रोवाइड कराए जाएंगे। अगर आप किसी घर की बहू हो और आपका जुपिटर का धन्या योगिनी चल गया तो आपके ससुर जी कहेंगे कि बेटा तुम जाओ योगा सीखो, या फिर तुम मेडिकल का कोर्स कर लो, या फिर तुम लॉ का कोर्स कर लो, लेकिन कोई ना कोई कोर्स आपसे आ, आपको कोर्स में एडमिशन करवा दिया जाएगा। Fifth house is simply admission, आप कहीं पे भी एडमिशन लेते हो। Fifth house is 11th from 7th, जिससे भी जुड़ रहे हो उसका फ़ायदा कराने जा रहे हो। तो जब जुपिटर की योगिनी चलेगी, that is धन्या, आप आ, लोगों का फ़ायदा <clears throat> लोगों का ऐसे आप जब जुड़ोगे तब लोगों का फ़ायदा होगा, बट लोगों का फ़ायदा आपके धन्या के वजह से करा दिया जाएगा। बेसिकली आप जिसके साथ भी जुड़ोगे उसको प्रॉफिटेबिलिटी होगी। Fifth house is children, और अगर किसी कुंवारी कन्या का धन्या चल गया, she needs to be very careful about herself because fifth house is children. इसका ये मतलब नहीं है वो प्रेग्नेंट हो जाएगी, इसका ये मतलब है कि बच्चे उसको चौबीसों घंटे घेरे रहेंगे। अपने बच्चे हों ज़रूरी नहीं है। Fifth house is anyone's child. ये थोड़ा अजीब लगेगा सुनने में, लेकिन योगनी है। योगनी का मतलब हुआ आपके बच्चे नहीं, दूसरों के बच्चे। तो दूसरों के बच्चे आपके मत्थे डाल दिए जाएंगे कि please take care of my child. Dhanya है तो तीन साल की चलेगी। इस तीन साल के लिए आपका जो जुपिटर है वो अलग अलग रंग दिखाएगा अंतर योगिनी में। <clears throat> तो बच्चों का संभालना, किसी कोर्स में ऐड ज्वाइन करना, अपने प्यार प्यार आपको प्रोवाइड होगा। अगर आप कुंवारी कन्या हो, धन्या चल गया, you will be provided love from everywhere. हर कोई प्यार करेगा आपको। You will be the most entertained person.
धन्या है, धन्या का मतलब Jupiter, Jupiter will be provided to you. Fifth house things, fifth things related to fifth house will be provided to you through Jupiter. तो लड़का आपको कमिटमेंट्स प्रोवाइड करा रहा है। जुपिटर मैंने ससुर जी इसलिए बोला था क्योंकि घर में अगर कोई बड़ा है तो बुजुर्ग करवा देता है कि जाओ तुम कोर्स ज्वाइन करो। Fifth house is your stomach burning, whatever you digest, तो digestion is provided to you. इस समय जो फिफ्थ हाउस की जो जुपिटर की योगिनी दशा होती है वो किसी भी पर्सन के लाइफ का मोस्ट गोल्डन पीरियड मैं बोलूँगा इन टर्म्स ऑफ रेस्टफुलनेस। आपको हर चीज़ें प्लेट में परोस के मिल जाती हैं फिफ्थ हाउस से रिलेटेड। मैंने उतनी देर से लड़कियों की बात की है, लड़कों को भी। अगर आपकी Dhanya Yogini चल गई फिफ्थ हाउस की तो बच्चे आपको भी प्रोवाइड कराए जाएंगे केयर करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल आपको टेंथ क्लास के बच्चे दे दिए जाएंगे पढ़ाने के लिए, पढ़ाओ इनको, you have to teach them. Tuition teachers जो होते हैं, प्राइवेट ट्यूशन्स लगाते हैं, वो Dhanya Yogini से देखा जाता है। जुपिटर अगर आपका डेबिलिटेटेड है या फिर आपका डेबिलिटेटेड कैप्रिकॉर्न में होता है, फिफ्थ हाउस में अगर कैप्रिकॉर्न है और डेबिलिटेटेड है तो स्टोरेज, बच्चों को स्टोर करना, तो बच्चों को किसी एक जगह फिट करना, बेसिकली एक साथ बहुत सारे बच्चे आपको प्रोवाइड करा दिए जाएंगे क्लासरूम में। क्लासरूम बहुत कंजेस्टेड रहने वाला है। अगर आपका फिफ्थ हाउस में एरीज राशि है और जुपिटर एरीज में, तो एरीज का मतलब हिट करना, कहीं पे भी हिट करना, तो हिट करने के लिए आपको जुपिटर फिफ्थ हाउस प्रोवाइड कर रहा है कमिटमेंट। तो आपको बेसिकली आप बच्चों को मारोगे नहीं, लेकिन बच्चे मार खाने वाला काम करेंगे आपसे। योगिनी समझाने के लिए मैं ये सारी बातें करवा कर रहा हूँ आपसे। योगिनी वो चीज़ होती है जो आपके, आप नहीं करते हो, आपके साथ होती है, आपको करवाई जाती है। तो फिफ्थ हाउस आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है through Jupiter. Suppose Jupiter Scorpio में है, तो स्कॉर्पियो लोग इन जनरल जो बेवकूफ़ एस्ट्रोलॉजर्स होते हैं वो बोलते हैं डेथ की राशि होती है, ट्रांसफॉर्मेशन की राशि होती है, दिस होती है। No, Jupiter is pure, sorry Scorpio is purely chemical reactions, जल तत्व की दूसरी राशि, दो केमिकल्स का, दो लिक्विड फॉर्म्स का मिलना। Every kind of chemical reactions can be seen from Scorpio. तो स्कॉर्पियो में जब आपका जुपिटर है फिफ्थ हाउस में, तो फिफ्थ हाउस is, अब मैं जो रिवील करने जा रहा हूँ it is very important, production. किसी भी चीज़ का जो प्रोडक्शन एक्टिविटी होता है, फॉर एग्जांपल मैन्युफैक्चरिंग हो गई, अल्कोहल मैन्युफैक्चरिंग, फर्मेंटेशन प्रोसेस या फिर petrochemical related business, everything is seen from Scorpio. Dye business, dye मतलब जो कपड़े को आप डाई करते हो वो वाला डाई। तो these business are provided to you through Jupiter. Fifth house is you taking, you running a company. Fifth house is you running a company. तो आपको कंपनी रन करने के लिए मिलता है। कौन देगा आपको कंपनी रन करने के लिए? तो जुपिटर देगा। अब जब मैं कंपनी रन करने की बात करता हूँ तो इसका ये मतलब नहीं है कि कंपनी का आप मास्टर बन जाओ। नो, कंपनी का मतलब हो गया कि it can be a smaller group of people, it can be any kind of group of people. तो fifth house becomes important as well because through Jupiter it provides everything. तो ट्रस्ट जो होता है, ट्रस्ट बिल्डिंग, फिफ्थ हाउस से देखते हैं ट्रस्ट को, तो भरोसा जो है वो जुपिटर दिलाता है आपको। Fifth house will be provided to you through Jupiter. तो जुपिटर बोलेगा कि लो विश्वास करो इसका, लोगों को बोलेगा नहीं नहीं ये विश्वास का आदमी है, आप टेंशन मत लो, आप कितना भी गलत करोगे लोग आप पे विश्वास करेंगे। यहीं अगर जुपिटर एफ्लिक्टेड है राहु केतु से, या फिर सेवेंथ एस्पेक्ट पड़ रहा है मार्स का, या फिर मर्क्यूरी का जुपिटर पे सेवेंथ एस्पेक्ट पड़ रहा है, इन that case आप जो एडमिशन है वो थोड़ी गलत जगह ले लेते हो, किसी डकैत का ग्रुप जाके ज्वाइन कर लोगे और बोलोगे सबसे ज़्यादा ट्रस्टवर्दी डकैत है ये, ये हमारा न्यू मेंबर है। केतु है तो चोरों के ग्रुप को ज्वाइन कर लोगे, बोलोगे कि yes this guy is the most trustworthy thief in our group. तो ये चीज़ें ही आपके साथ होती हैं। मोस्टली केतु <laughs> फिफ्थ हाउस में और जुपिटर वहाँ पे साथ में प्रेजेंट है। तो अच्छा, मैंने एक बात और बो, अ, बोली है कि जब जुपिटर होता है केतु के साथ तो इफेक्ट्स कैंसिल कर देता है केतु के, लेकिन योगिनी में नहीं। महादशा, योगिनी दशा, चरदशा, ट्रांजिट और नेटल प्लेसमेंट, ये पांच डिफरेंट चीज़ें हैं, पांचों एकदम डिफरेंट चीज़ें हैं। पांचों में ग्रह के प्लेसमेंट्स बहुत ही अलग होते हैं, ट्रांजिट में अलग ही बिहेव करते हैं, दशा में अलग बिहेव करते हैं, तो बिहेवियर इनका अपने हिसाब से चेंज होता है। तो आपको अगर फिफ्थ हाउस पे आपका केतु है, जुपिटर के साथ बैठा है, तो you should be aware about fifth house की फिफ्थ हाउस क्या-क्या होते हैं। और अगर आपका धन्या योगिनी चल रहा है तो you can comment, अगर फिफ्थ हाउस में जुपिटर है तो you can comment कि हाँ what is happening with you. So that's all for now. I will be making videos about the examples of Yogini Dasha, and this is Dhanya Yogini for you. There will be more upcoming videos, so for more stay tuned and subscribe.